नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के ज़रिए हम रोज़ की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये सवाल वैसे होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा StatePCS, IES, SSC, BankPO, Railway, UGCNet, CDS, CAPF, NDA जैसी परीक्षाओं में सीधे-सीधे ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं अपने पहले सवाल से जो हमने कल आपसे प्रैक्टिस क्वेश्चन पूछा था। मैरिसियो मैक्री किस देश के राष्ट्रपति हैं? Option A Philippines, B Israel, C Argentina, D Norway. कल यानी 18 फरवरी को अर्जेंटीना के राष्ट्रपति भारत के दौरे पर आए। इस दौरान दोनों देशों के बीच कई समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर भी हुए। भारत ने अगले महीने से ब्यूनस आयर्स कार्य योजना की समीक्षा में योगदान देने की भी बात कही है। अर्जेंटीना दक्षिणी अमेरिकी राष्ट्र है जहां एंडीज पर्वत, हिमनद झीलों और पंपास चारागाह का विस्तार है। अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स और यहाँ की मुद्रा अर्जेंटाइन पेसो है। तो आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन सी अर्जेंटीना। अब बात करते हैं इस सेशन के पहले क्वेश्चन की। हाल ही में किस देश ने अपना पहला चंद्र मिशन, मून मिशन भेजने की घोषणा की है? ऑप्शन ए चीन, B Israel, C Germany, D दक्षिण Korea. Israel to launch its first moon mission this week. Israel का एक गैर लाभकारी संगठन इस मिशन की तैयारी में है जो इजराइल में वैज्ञानिक और तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देना चाहता है और इसका नाम है स्पेस आईएल। यह एक इजरायली ऑर्गेनाइजेशन है जो चंद्रमा पर एक अंतरिक्ष यान उतारने के लिए गूगल लूनर एक्सप्राइज के द्वारा कराई जा रहे एक कंपटीशन में स्पेस आईएल ने पार्टिसिपेट किया। इस कंपटीशन में निजी कंपनियों को चांद पर एक रोबोटिक अंतरिक्ष यान को उतारने की कोशिश करने की चुनौती दी गई थी, जिसमें कोई सफल नहीं हो पाया और उस प्रतियोगिता को रद्द कर दिया गया। और उस प्रतियोगिता का आयोजन गूगल लूनर एक्सप्राइज के नाम से किया जा रहा था, लेकिन स्पेस आईएल इस प्रतियोगिता के रद्द होने के बावजूद भी कोशिश में लगा रहा और अब हाल ही में 585 किलोग्राम का बर्सेट या जेनेसिस कैनेवरल फ्लोरिडा से भेजा जाएगा। इजराइल की लोकेशन देख लेते हैं। इजराइल वेस्टर्न एशिया की एक कंट्री है जो भूमध्य सागर के दक्षिणी पूर्वी किनारे और लाल सागर के उत्तरी किनारे पर है। इजराइल की कैपिटल जेरूसलम और यहाँ की करेंसी इजरायली न्यू शिकल। इजराइल के प्राइम मिनिस्टर का नाम है बेंजामिन नेतन्याहू। तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट का सही उत्तर है ऑप्शन बी इजराइल। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। 19 फरवरी को निम्नलिखित में से किस संवैधानिक आयोग का स्थापना दिवस मनाया जाता है? ए, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, बी, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, सी, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, डी, राष्ट्रीय महिला आयोग। आज राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का स्थापना दिवस है, जो कि एक संवैधानिक आयोग है। आज राष्ट्रपति ने इस संदर्भ में अपना व्याख्यान भी दिया है। अनुच्छेद 338 में संशोधन करके और 89 संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2003 के माध्यम से संविधान में एक नया अनुच्छेद 338 ए को जोड़कर यह आयोग बनाया गया। इस संशोधन द्वारा National Commission for Schedule Caste and Schedule Tribes को दो अलग अलग आयोग में बांटा गया। पहला, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी एनसीएससी और दूसरा, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग यानी एनसीएसटी। 19 फरवरी 2004 से राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने कार्य करना आरंभ किया। अब बात करते हैं ऑप्शंस की। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राष्ट्रीय महिला आयोग, ये तीनों सांविधिक आयोग हैं क्योंकि इनकी स्थापना संसद के वैधानिक अधिनियम के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन में संवैधानिक आयोग पूछा है तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। फोर्थ कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? Option A Haryana, B Punjab, C Uttar Pradesh, D Maharashtra. केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री राधामोहन सिंह ने हरियाणा के सोनीपत जिले में India International Horticulture Market IIHM में फोर्थ कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2019 का उद्घाटन किया। वहां राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शिखर सम्मेलन के समापन समारोह को संबोधित किया और उन्होंने डिजिटल किसान प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। इस समारोह की थीम थी entrepreneurship and agri business, agri allied, a promising sector and agri service, direct marketing, यानी उद्यमिता और कृषि व्यवसाय, एग्री अलाइड एक होनहार क्षेत्र और कृषि सेवा प्रत्यक्ष विपणन। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार के कुलपति केपी सिंह इन्हें कृषि रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया और कुछ किसानों को किसान रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही उत्तर है हरियाणा, ऑप्शन ए।
बात करते हैं question number fourth, India pharma 2019 की थीम क्या है? ए, गुणवत्ता वहन योग्य स्वास्थ्य देखभाल सक्षम करना, बी, सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया, सी, यूनिवर्सल हेल्थ केयर को प्राप्त करने के लिए तेज विकास, या फिर डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। हाल ही में 18 से 19 फरवरी तक इंडिया फार्मा 2019 और इंडिया मेडिकल डिवाइस 2019 का आयोजन बंगलुरु में किया गया। यह फार्मास्यूटिकल्स और चिकित्सा उपकरण क्षेत्र से संबंधित चौथा इंटरनेशनल सम्मेलन है। इंडिया मेडिकल डिवाइस 2019 की थीम थी accelerating growth to achieve universal health care, यानी यूनिवर्सल हेल्थ केयर को प्राप्त करने के लिए तेज विकास। और इंडिया फार्मा 2019 की थीम थी enabling quality affordable health care, यानी गुणवत्ता वहन योग्य स्वास्थ्य देखभाल सक्षम करना। इसका आयोजन रसायन व उर्वरक मंत्रालय के फार्मास्यूटिकल विभाग और फिक्की के सहयोग से किया गया। इसका उद्देश्य निर्यात सहित फार्मा क्षेत्र के समग्र विकास को बढ़ावा देना है। ड्रग्स और फार्मास्यूटिकल मशीनों के निर्माण के लिए मेक इन इंडिया को प्रोत्साहित करना भी इसका उद्देश्य है। Question number fourth, India pharma 2019 की थीम का संबंध किससे है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, गुणवत्ता वहन योग्य स्वास्थ्य देखभाल सक्षम करना। बात करते हैं प्रश्न नंबर पांच की, किस देश के क्राउन प्रिंस भारत की यात्रा पर हैं? ए सऊदी अरब, बी संयुक्त अरब अमीरात, सी कतर, डी बहरीन। सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud Bharat की दो दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर आज शाम दिल्ली आए। ये मंत्री परिषद के उपाध्यक्ष और डिफेंस मिनिस्टर भी हैं किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया के। ये तस्वीर है मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल क्राउन प्रिंस के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। इस वार्ता के बाद कई समझौतों पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। पिछले वित्तीय वर्ष 2017-18 के दौरान द्विपक्षीय व्यापार सत्ताईस दशमलव अड़तालीस बिलियन डॉलर था। भारत को कच्चे तेल की जरूरतों का लगभग 20 प्रतिशत निर्यात सऊदी अरब करता है, जिसने सऊदी अरब को भारत का चौथा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनाया है। सऊदी अरब में लगभग 2.7 मिलियन प्रवासी भारतीय रहते हैं। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, वहाँ की करेंसी है सऊदी रियाल और वहाँ के किंग का नाम है सलमान। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही उत्तर है ऑप्शन ए सऊदी अरब।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में Bettiah SAIL steel processing unit राष्ट्र को समर्पित किया गया है, यह बिहार के किस ज़िले में है? ऑप्शन ए पूर्वी चंपारण, बी पश्चिमी चंपारण, सी सीतामढ़ी, डी गोपालगंज। पीआईबी की इस News से पता चलता है कि केंद्रीय इस्पात मंत्री चौधरी बीरेंद्र सिंह और केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान ने Bettiah SAIL steel processing unit को राष्ट्र को समर्पित किया। इस यूनिट में उच्च गुणवत्ता वाली स्टील ट्यूब और पाइप को तैयार किया जाएगा। इस स्टील प्रोसेसिंग यूनिट को बोकारो इस्पात संयंत्र से कच्चा माल प्राप्त होगा। आपको बता दें कि पश्चिमी चंपारण ज़िले का एक शहर है बेतिया। चंपारण गांधी जी का पहला सत्याग्रह स्थल भी रहा है। चंपारण जो कि अब पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण में विभाजित हो गया है। बिहार के उत्तर पश्चिमी छोर पर स्थित है। पश्चिमी चंपारण उत्तर में नेपाल से अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, जबकि उत्तर प्रदेश के साथ भी ये पश्चिम में अपना बॉर्डर शेयर करता है। बिहार का गठन 22 मार्च 1912 में किया गया। 1912 में बिहार बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ और बिहार और उड़ीसा को एक प्रांत बनाया गया। बाद में 1935 के बाद भारत सरकार अधिनियम के तहत उड़ीसा डिवीज़न एक अलग प्रांत बन गया और बिहार प्रांत ब्रिटिश भारत की एक प्रशासनिक इकाई के रूप में अस्तित्व में आया और सन 2000 में झारखंड इससे अलग हो गया। बिहार के गवर्नर हैं लालजी टंडन, यहाँ के सीएम हैं नीतीश कुमार, यहाँ लोकसभा की 40 और राज्यसभा की 16 सीट हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर है पश्चिमी चंपारण। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। चालीसवें अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक डेजर्ट फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया? Option A Jodhpur, B Jaipur, C Udaipur या डी जैसलमेर। तीन दिवसीय उत्सव जो राजस्थान राज्य की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करता है, गढ़सीसर झील किले से एक रंगीन जुलूस के साथ शुरू होता है। इसमें मिस्टर डेजर्ट और मिस मूमल प्रतियोगिताओं, मूछों की प्रतियोगिताओं, पगड़ी बांधना, संगीत और सांस्कृतिक प्रदर्शन जैसी अन्य गतिविधियाँ शामिल थी। इसमें लोक कलाकारों ने भी अपनी अपनी आकर्षक प्रस्तुति दिखाई। ये एक तस्वीर है वहाँ के लोकगीत और लोक नृत्य की। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, राजस्थान की विधानसभा ने पंचायत और नागरिक चुनावों के उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम शिक्षा मापदंड इसको समाप्त करने के लिए राजस्थान पंचायती राज संशोधन विधेयक 2019 और राजस्थान नगर पालिका संशोधन विधेयक 2019 पारित किया है। आपको जानकारी होगी कि पिछली भाजपा सरकार ने जिला परिषद पंचायत सदस्य चुनाव के लिए कक्षा 10 और सरपंच पद के लिए कक्षा 5 या 8 की न्यूनतम योग्यता की शुरुआत की थी। अब बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा राज्य है।
इसकी राजधानी है जयपुर। यहाँ के गवर्नर हैं कल्याण सिंह, यहाँ के सीएम हैं अशोक गहलोत, यहाँ लोकसभा की 25 और राज्यसभा की 10 सीट हैं। राजस्थान के ही शहर जैसलमेर में, राजस्थान के ही जैसलमेर शहर में चालीसवें अंतर्राष्ट्रीय वार्षिक डेजर्ट फेस्टिवल का आयोजन किया गया। तो इसका सही उत्तर है option D Jaisalmer. Question number eight, हाल ही में DRDO aero India international seminar 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? Option A Chennai, B Mumbai, C Hyderabad या डी बंगलुरु। हाल ही में 18 से 19 फरवरी के लिए एरो इंडिया इंटरनेशनल सेमिनार 2019 के बारहवें संस्करण का उद्घाटन किया गया। डीआरडीओ द्वारा एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के सहयोग से दो दिवसीय सेमिनार आयोजित किया जाता है। इस सेमिनार की थीम थी emerging frontier in aerospace technologies. Aero India show 2019 की भी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि 20 से 24 फरवरी के बीच बंगलुरु में इसका आयोजन किया जाएगा। एरो इंडिया प्रदर्शनी हर दो साल में आयोजित की जाती है। इसकी शुरुआत 1996 में की गई थी। तब से लेकर अब तक 11 संस्करण हो चुके हैं। एरो इंडिया 2019 अंतर्राष्ट्रीय विमानन क्षेत्र में व्यापार के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए भारत को एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान करेगा। यह शो रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जा रहा है। एरो इंडिया 2019 की टैगलाइन है the runway to a billion opportunities. तो क्वेश्चन नंबर एट का सही उत्तर है option D Bengaluru. Question number nine, हाल ही में Laureus sports for good honours से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन ए भारतीय cricket team, B magic bus, C Yuva जो एक एनजीओ है, या डी अक्षय पात्र एनजीओ। झारखंड स्थित एनजीओ युवा ने Laureus sports for good award जीता है। यह तीसरी बार है जब भारत को यह सम्मान मिला है। ये एनजीओ लड़कियों को गरीबी के चक्र को स्थायी रूप से तोड़ने के लिए तैयार करता है। इसके अलावा यह एनजीओ बालिका सशक्तिकरण के लिए भी काम करता है। यह एनजीओ अमेरिकन फ्रांस गेस्टलर और रोज थॉमन गेस्टलर द्वारा झारखंड में शुरू किया गया, जिसमें फुटबॉल प्लस एजुकेशन के द्वारा बालिकाओं को सशक्त बनाने और आत्मविश्वास और साहस पैदा करने की कोशिश की जाती है। अब बात करते हैं ऑप्शंस की, तो यह तीसरी बार है जब यह किसी को सम्मान दिया गया है। इससे पहले भारतीय क्रिकेट टीम और मैजिक बस को यह सम्मान दिया जा चुका है। अक्षय पात्र एनजीओ ऑप्शन में इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यह मिड डे मील से संबंधित है और हाल ही में इसे गांधी पीस प्राइज मिला है। और क्वेश्चन में Laureus sports for good honours पूछा है, तो यह अवार्ड अभी फिलहाल युवा एनजीओ को मिला है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है।
बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की। स्ट्रैंड्रिया टूर्नामेंट का संबंध किस खेल से है? ए कुश्ती, बी तीरंदाजी, सी बॉक्सिंग या डी निशानेबाजी। तेरह से बीस फरवरी तक के लिए स्ट्रैंडिया टूर्नामेंट का आयोजन किया जा रहा है। यह अब तक का सत्तरवां अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट है। भारत के पुरुष वर्ग में अमित पंघाल, जबकि महिला वर्ग में निखत जरीन, मंजू रानी और मीना कुमारी देवी ने आज अपना स्वर्ण पदक मुकाबला खेला। ये आप इसकी तस्वीर देख रहे हैं, बॉक्सिंग से रिलेटेड है ये। इसके अलावा आपको बता देते हैं कि इस टूर्नामेंट का आयोजन बुल्गारिया में किया जाता है। आपको ये भी बता दें कि बुल्गारिया यूरोप का एक देश है, जिसकी हम पिछले सेशन में बात कर चुके हैं, जो कि ग्रीस के उत्तर पूर्व में, तुर्की के उत्तर पश्चिम और रोमानिया के दक्षिण में स्थित है। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का सही उत्तर है option C boxing. Question number eleventh, Bharat के पहले full dome three D digital theatre का उद्घाटन कहाँ किया गया? Option A Kolkata, B Delhi, C Mumbai या D Dehradun. India's first full dome three D digital theatre inaugurated by Mahesh Sharma, जो केंद्रीय संस्कृति मंत्री हैं, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है और ये कोलकाता के और ये कोलकाता के साइंस सिटी में खोला गया है। साइंस सिटी संस्कृति मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद द्वारा संचालित है। ये आप इसकी तस्वीर देख रहे हैं, ये भारत का पहला full dome three D digital theatre है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही उत्तर है ऑप्शन ए कोलकाता। अब बात करते हैं बारहवें प्रश्न की। डीजल से इलेक्ट्रिक में बदलकर देश के पहले लोकोमोटिव इंजन का लोकार्पण कहाँ किया गया? Option A Varanasi, B Prayagraj, C Lucknow या D Agra. PM flags off first ever diesel to electric converted locomotive twin engine at Varanasi, जहां उन्होंने डीजल से विद्युत में परिवर्तित पहले लोकोमोटिव इंजन का लोकार्पण किया। इससे ऊर्जा की बचत होगी और कार्बन उत्सर्जन में कमी आएगी। यह मेक इन इंडिया की एक पहल है। इंजन में यह परिवर्तन पूरी तरह भारतीय शोध और विकास पर आधारित है। विश्व में अपनी तरह का इकलौता कार्यक्रम है। आपको बता दें कि आज रविदास जयंती भी है। इनका जन्म बनारस के गोवर्धनपुर में ही हुआ था और पीएम ने आज वहां गुरु रविदास जन्म स्थान विकास परियोजना का शिलान्यास भी किया है। संत रविदास भक्ति आंदोलन के उत्तर भारतीय रहस्यवादी कवि थे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर है ऑप्शन ए वाराणसी।
अब बात करते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन की। शिव छत्रपति पुरस्कार से किसे या किन्हें सम्मानित किया गया? Option A Uday Deshpande, Smriti Mandhana, C both और D none of the above. आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें और कल कुछ नए सवाल और इस सवाल के उत्तर के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।